दोस्तों, आप सभी के स्मार्टफोन में एक फोल्डर ज़रूर होता है जिसका नाम होता है gallery. जी हाँ दोस्तों, और आप सोचते हैं कि यहाँ पर आपके जितने भी फ़ोटोज़ वगैरह होते हैं वही होते हैं, और जब भी हमें फ़ोटो देखना होता है, कोई फ़ोटो शेयर करना होता है तो हम अपनी gallery ओपन करते हैं और यहाँ पर आ जाते हैं। बस दोस्तों, इस gallery का काम सिर्फ इतना है। लेकिन दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको आपके gallery की चार बिल्कुल खतरनाक secret tricks के बारे में बताने जा रहे हैं, सेटिंग्स के बारे में बताने जा रहे हैं, जिन्हें दोस्तों 100% कोई नहीं जानता है। और दोस्तों, आप जब एक बार इन ट्रिक्स को जान जाएंगे तो आप इतना ज़्यादा चौंक जाएंगे और दोस्तों आप खुद कहेंगे कि मैं इतने दिन से फ़ोन यूज़ कर रहा था और मुझे इन ट्रिक्स के बारे में अब तक क्यों नहीं पता था। और दोस्तों, जो चौथे नंबर की ट्रिक है वो ट्रिक तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा वीआईपी है, तो आप लोग उस ट्रिक को तो ज़रूर देखना है। चलिए दोस्तों, बिना आपका टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं आपकी फ़ोन की gallery की चार बिल्कुल खतरनाक secret setting के बारे में। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले दोस्तों आप इस बटन को प्रेस करके वीडियो को कर दीजिए लाइक, उसके बाद इस लाल बटन को प्रेस करके चैनल subscribe कर लीजिए, साथ ही Bell icon को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जाना और कमेंट बॉक्स में आपको एक अच्छी सी कमेंट लिख देनी है, आपको nice video, awesome, very good, very nice लिख के सेंड कर देना है। इतना करने के साथ ही दोस्तों आप लोग इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप पर शेयर जरूर कीजिए। आप जैसे इतना कुछ कर लेते हैं, तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। सो दोस्तों, जैसा कि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में बताया कि इस वीडियो में हम आपको आपके फ़ोन की gallery की चार बिल्कुल खतरनाक सीक्रेट घातक ट्रिक के बारे में बताएंगे, जो दोस्तों आपके लिए काफ़ी ज़्यादा वीआईपी हैं। और दोस्तों चौथे नंबर की सेटिंग तो आपको ज़रूर देख के जाना है क्योंकि ये सेटिंग आपके लिए काफ़ी ज़्यादा वीआईपी है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं अपनी पहली सेटिंग की। दोस्तों सबसे पहले आपको अपनी gallery को ओपन कर लेना है और दोस्तों आप जैसे ही gallery ओपन करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको ऊपर थ्री डॉट दिखाई दे रही है, तो सिंपली आपको इस थ्री डॉट पर क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है व्यू डुप्लीकेट का, तो यहाँ पर दोस्तों आपको टाइप कर देना है। अब दोस्तों आप जैसे ही यहाँ पर टाइप करेंगे तो आप बहुत सारी photo कैप्चर करते हैं अपने मोबाइल में, बहुत सारे इमेज वॉलपेपर डाउनलोड करते हैं और काफ़ी ज़्यादा इमेजेस होती हैं। लेकिन दोस्तों ऐसे में कई बार हमारे फ़ोन में कुछ सॉफ्टवेयर के बग्स के कारण या फिर किसी सेटिंग के कारण उन फाइल्स की डुप्लीकेट फाइल्स बन जाती हैं, जो दोस्तों आपके फ़ोन के स्टोरेज को घेर कर रखती हैं। और इससे दोस्तों हो सकता है कि जैसा कि आप देखते हैं हमारे फ़ोन में सिर्फ कुछ ही इमेजेस हैं जिनकी डुप्लीकेट हैं, क्योंकि मैं दोस्तों अपने फ़ोन का काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखता हूँ और समय समय पर इस ट्रिक की मदद से डुप्लीकेट फाइल्स डिलीट किया करता हूँ। इससे दोस्तों हमारा फ़ोन साफ़ रहता है, बिल्कुल फास्ट चलता है और हमारा फ़ोन हैंग भी नहीं करता है, क्योंकि हमारे फ़ोन की स्टोरेज भरने नहीं पाती है। अब हो सकता है दोस्तों कि आप जब अपने फ़ोन की सेटिंग में जाएंगे तो आपको बहुत सारी इमेजेस की डुप्लीकेट देखने को मिलेगी। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आपके फ़ोन में चार पाँच हज़ार photo हैं तो वहाँ पर आप मैनुअली डुप्लीकेट फाइल्स छांट ही नहीं सकते हैं। लेकिन दोस्तों इस सेटिंग की मदद से आप एक क्लिक में अपने फ़ोन की सभी डुप्लीकेट फाइल्स को निकाल सकते हैं और इसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको थ्री डॉट पर टिप कर करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको डिलीट पर टाइप करना और इस तरीके से डिलीट कर देना है। अब दोस्तों आपके फ़ोन में कोई भी डुप्लीकेट इमेज नहीं है। तो दोस्तों काफ़ी कमाल की ट्रिक है। इस ट्रिक की मदद से दोस्तों कभी भी आपका फ़ोन स्लो नहीं होगा और आपके फ़ोन की सभी डुप्लीकेट फाइल आप एक क्लिक में डिलीट कर सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं gallery की अपनी सेकेंड ट्रिक की। तो दोस्तों सेकेंड ट्रिक भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा वीआईपी है और ये ट्रिक भी दोस्तों आपके काफ़ी ज़्यादा काम आ सकती है। तो तो इसके लिए दोस्तों आपको एक बार फिर से अपनी gallery को ओपन करना और नीचे यहाँ पर आपको थ्री लाइन दिखाई दे रहे हैं, तो सिंपली आपको यहाँ पर टाइप करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको लोकेशन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो दोस्तों यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। अब दोस्तों आपने जब से फ़ोन ख़रीदा है तब से अपने फ़ोन में जितने सारी इमेजेस होंगी उन सभी इमेजेस को ये एक एक करके लोकेशन वाइज अलग फोल्डर में बना देगा अपने आप ही फ़ोन यहाँ पर। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आकर कोई photo देखते हैं तो आप बड़ी ही आसानी से पता लगा सकते हैं कि आपने कौन सी photo किस जगह पर खींची थी, किस जगह पर क्लिक की थी। तो आप बड़ी ही आसानी से उन फ़ोटोज़ की लोकेशन को जान सकते हैं। तो दोस्तों काफ़ी कमाल का फीचर और इस फीचर के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, तो आप लोग अपने gallery के इस फीचर को ज़रूर ट्राई कीजिए। अब दोस्तों बात करते हैं gallery की अपनी थर्ड ट्रिक की। तो दोस्तों थर्ड ट्रिक भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये सेटिंग दोस्तों आपके काफ़ी ज़्यादा काम आ सकती है। अगर आप भी अपने फ़ोन के कैमरा से photo लेते हैं, वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, तो इस ट्रिक को जानने के बाद दोस्तों आपको मज़ा ही आ जाएगा। अब दोस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले अपनी gallery ओपन करना है। अब दोस्तों आप जैसे ही gallery ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको नीचे थ्री लाइन दिखाई दे रही है, तो यहाँ पर आना है और यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आपको एक बार सेटिंग में जाना है। अब दोस्तों आप जैसे सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने को मिल जाएगी, ऑटो क्रिएट स्टोरीज। तो दोस्तों ये सेटिंग अगर आपके फ़ोन में बंद है तो इसे या दोस्तों आप लोग हमेशा अपने फ़ोन में ऑन करके रखिए। इससे दोस्तों आपको बहुत बड़ा फ़ायदा होने वाला है, जो कि मैं अब आपको बताने जा रहा हूं। अब दोस्तों मान लीजिए कि आप आज किसी शादी पार्टी में गए या बर्थडे पार्टी में गए और वहां पर आपने 50 photo क्लिक की। उसके बाद दोस्तों आप अगले दिन किसी और दूसरे की शादी पार्टी में गए और वहां पर भी आपने कुछ photo क्लिक की। फिर अगले दिन आप किसी और पार्टी में गए, वहां पर photo क्लिक की, तो आपका फ़ोन जो है उन फ़ोटोज़ की अलग अलग से स्टोरीज बना देगा और इसके लिए आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे gallery में आएंगे तो स्टोरीज का ऑप्शन दिखाई देगा, तो सिंपली आपको यहाँ से इस पर टैप करना है। अब दोस्तों आप जिसकी इतनी सारी स्टोरीज होंगी वो सभी स्टोरीज आ जाएंगी यहाँ पर। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं इस दिन पर जितने भी photo ली थी वो सभी photo दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी उस पर्टिकुलर पार्टी की। तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, बस दोस्तों आपको वो सेटिंग ऑन कर लेनी है और आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली स्टोरी बना देगा। तो दोस्तों काफ़ी कमाल का फीचर है और बहुत कम लोग इस फीचर के बारे में जानते हैं और बहुत कम लोग इस फीचर के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों आप लोग इस फीचर का यूज जरूर कीजिए। अब दोस्तों बात करते हैं gallery की अपनी चौथी सेटिंग के बारे में, जिसके बारे में मैंने बताया था कि दोस्तों ये सेटिंग आपके लिए काफ़ी ज़्यादा वीआईपी है और दोस्तों इस सेटिंग की मदद से आप अपने कई सारे photo को एक ही photo में मर्ज करके उनको कॉलेज कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपनी gallery ओपन करनी है और ऊपर आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको क्रिएट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो सिंपली आपको यहाँ पर टाइप करना है और यहाँ से आपको कॉलेज वाले ऑप्शन पर टाइप करना है। अब दोस्तों आप जितने भी फ़ोटोज़ को जोड़ना चाहते हैं उन सभी फ़ोटोज़ को आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ से मैं दोस्तों अपने कुछ photo ले लेता हूँ।
तो यहाँ पर दोस्तों मैं अपने कुछ photo सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे कि एक, दो और यहाँ पर मैं तीन और ये चार। तो मैंने चार photo सेलेक्ट कर दिए। उसके बाद नीचे मैं यहाँ पर कॉलेज पर क्लिक करता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर आप जैसे ही कॉलेज पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे फ्रेम देखने को मिल जाएंगे। आप किस फ्रेम में बनाना चाहते हैं उस फ्रेम को आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर आपको बहुत सारे फ्रेम देखने को मिल जाएंगे। तो जैसे कि ये फ्रेम मुझे अच्छा लग रहा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सेव पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आप जैसे सेव पर क्लिक करेंगे तो आपका कॉलेज जो है सेव हो चुका है। अब दोस्तों इसके लिए आपको gallery ओपन करनी है और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमारे चारों photo एक ही photo के अंदर मर्ज हो चुके हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप बहुत सारे फ़ोटोज़ को एक ही photo में ऐड करके सोशल मीडिया पर शेयर भी कर सकते हैं या व्हाट्सएप पर शेयर कर सकते हैं और काफ़ी कमाल का फीचर है दोस्तों। तो दोस्तों है ना gallery की चारों सेटिंग आपके कितने ज़्यादा काम की आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला होगा, वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आगे भी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो को चैनल subscribe कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपका दिन शुभ हो।